हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बेक तो अनादर वीडियो आज मैं आपको बताने वाला हूं लाइब लोड के बारे में किसी भी आप इस्ट्रेक्चर को डिजाइन करते तो क्या लाइब लोड को एजूम करते हो अगर आप ऑपस विल्ली को डिजाइन कर रहे हो तो कितना लाइब इस दोश्तो आपको यह मालू होना चाहिए कि इस पायटी कलर रूम के लिए कितना लाइब लिड होता है कि बेसके ле क्लीर हो सो जानने से सब्सक्राइब करें डोस्तो में जिसका नाम है फीड़ीवर्क एकसपर्ट और हाँ दोस्तो सब्सक्राइब करने के साथ आपको बेल दवन आए दोस्तो इससे क्या हुआ जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले आप मेरा वीडियो देख सकते हैं दोस्तो अपकमिंग 500 to 600 वीडियो मैं नहीं चाहता आप एक भी वीडियो को मिस करो दोस्तो क्लियर जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ 100% प्रेक्टिकल नोलेज सो सबस्क्राइब दियर फ्रेंड प्लीज देखे दोस्तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ लाइब लोड अवाइडिंग टू बिल्डिंग क्लियर यह आपके इस्ट्रेक्चर रेजिडेंशिल बिल्डिंग ओफस बिल्डिंग हॉस्पिटल होटल्स यह आपकी लोकेशन है रूम बालकनी ओफस आर्चिप्स बालकनी याइड इस्ट्यार क्लियर यह आपके लडूर विउए देखिए सब्सटेश lorsव बात करते हैं रेजिडेंशिल बिल्डिंग इसमें आपको किता लाइब लोड ग्लों करना होता है दोस्तों देखिए रूम के लिए आपको ट्रमी पर क्लिए के लिए इतने लाइधि यह यरिग किचिन की बात करें, तो आपको 3 Kn per m2 लाइब लोड आपको एजूम करना होता है, clear? यदी आप बात कर रहे हैं, ओपस बिल्डिंग की, डिजाइन की, clear? तो आपको ओफिस जो रूम है, लोकेशन, ओफिस रूम में आपको 2.5 Kn per m2 लाइब लोड को एजूम करना रहता है, आपके डेस्क बगएरा चेयर बगएरा जितना भी आपका हन्नीचर यह सारी चीज आ जाते हैं आपका क्लियर अब आर्चिव्स यह कहरे रहता है दोस्तों यह लेखा गार यह ओफिस टाइप कर रहता है जिसमें आप रिटेन करते हो इसका लोड रहता है लाइपड़ फाइफ से टेन किलोनुटर पर मीटर स्कूर एक तरीके से यह एक स्टोरेज प्लेस रहती है बुक्स अगेरा की क्लि बिल्डिंग में रूम के लिए इतना है ओफिस बिल्डिंग में ओफिस के लिए 2.5 है यह लोगेशन की डिपेंड करता है कि कितना यहां पपलिक प्लेस है रेजिडेंशिल प्लेस है या पब्लिक प्लेस है क्लियर उसी सबसे आपका लोड बढ़ता जा गाए ता इधा क्लियर यह प्लेस में है इस का लौड लेना होता है तो 25 फ्ल्ड प्लीव को 20 स्वेर उस्को मान कर आप होसस्पीटल के पेशईंट घू करते हैं क्लियर अब बात करते हैं Surgery कल लेप इसका 4 और मोर किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर क्यो रहता है दोस्तों आपको मालू है क्योंकि इतने heavy equipment रहते हैं Surgery कल लेप में इतनी high weighted machine रहते हैं 2 quintals, 3 quintals इसी बेस पे आप इसको design करते हैं 4 और मोर किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वेर के बेस पे इसी बात करते हैं balcony and stair hospital की इसमें भी आपको मालू है दोस्तों heavy equipment लगे हुए रहते हैं 4 किलो न्यूटर पर मीटर स्क्वेर मीटर के साब से आप इसे design करते हैं अगर आप बात कर रहे हैं होटल्स की इसमें गेस्ट रूम के क्या लाइब लोड लेते हुए दोस्तों 2 किलो न्यूटर पर मीटर स्क्वेर स्क्वेर सेम आपका residential building के रूम का जो लेते हैं clear बहुत आसान ही होगे आपको याद करने में अब बात करते हैं public area and restaurants, hotels बगयरा में कितना लाइब लोगे 4 किलो मेंटर स्क्रविकॉज पब्लिक प्लेस clear यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें दोस्तों नेश्ट वीडियो के लिए देखने के लिए धनवाद